So hello guys, welcome to Ultimate Success Online Tutorial. मैं हूं आपका मेंटर अभिषेक। इस बार CMAT का एग्जाम का कंपटीशन लेवल बहुत इंक्रीज होने वाला है। सबसे पहला बात, क्योंकि because of corona last year बहुत लोगों ने एडमिशन नहीं लिया है, वो लोग भी इस बार CMAT को एक साल से प्रिपेयर करके दे रहा है। जो लोग इस साल ग्रेजुएट हुए हैं वो लोग भी इस बार CMAT का एग्जाम दे रहा है। जो लोग जॉब कर रहा था वो लोग भी जॉब छोड़ के इस बार एग्जाम दे रहा है। तो सोच सकते हो कि इस बार का CMAT का कंपटीशन लेवल कितना हाई होने वाला है। तो अगर आप लोग CMAT को क्रैक करना चाहते हो एंड 90 Percentile के ऊपर लाना चाहते हो तो इस वीडियो को देखो। मैं इस वीडियो को आपके लिए बनाया हूं, how to score above 95 percentile in CMAT। And CMAT में ट्रस्ट मी, अगर अच्छा कॉलेजेस चाहते हो तो 90 के नीचे लाते हो तो 90 Percentile के नीचे लाते हो तो कोई फायदा नहीं है। ट्रस्ट मी, हर एक Guidance मैं इस वीडियो में दूंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। एक एक इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है, कोई आपको ऐसे ही नहीं समझाएगा, ठोक के बोलता हूं। इतने डिटेल्स में, इतना स्ट्रेटेजिकली, इतना Time Management के साथ कोई नहीं समझाएगा। इस वीडियो में आपको Time Management से लेके सब कुछ दूंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखो एंड जितना हो सके शेयर करो, जितना हो सके शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि आज से हम लोग CMAT का मटेरियल प्रोवाइड करना शुरू करेंगे। तो चलो गाइस शुरू करते हैं। सो गाइस चलिए शुरू करते हैं। मैक्सिमम स्टूडेंट्स लोग अभी कंफ्यूज है कि हमें क्या CMAT exam देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, क्योंकि हम लोगों ने कैट के लिए इतना पैसा उड़ा चुके हैं, जेट के लिए इतना पैसा उड़ा चुके हैं, एनमेट के लिए इतना पैसा उड़ा चुके हैं, स्नैप के लिए इतना पैसा उड़ा चुके हैं, तो क्या हम लोग अभी CMAT के लिए भी पैसा उड़ा दे या खर्चा कर दे? ये CMAT exam क्या वर्दी है? तो मैं आप लोगों के लिए यही बोलूंगा कि CMAT exam बहुत वर्दी है मैक्सिमम स्टूडेंट्स के लिए, और मैं आप सबको हाईली रिकमेंड करूंगा कि CMAT exam दो, क्योंकि बहुत सारे अच्छे कॉलेजेस है जो कैट एंड जेट का स्कोर एक्सेप्ट करता है, वो लोग CMAT का भी स्कोर एक्सेप्ट करता है, जैसे केजे सोमैया हो गया। तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा एंड कॉलेज के बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, वो आपके ऊपर है कि आप कितना ही इस वीडियो को शेयर करते हैं। एक चीज मैं आपको ठोक के गारंटी देके बोल रहा हूं कि मैं जैसे आपको समझाऊंगा, जो रियल Guidance दूंगा, कोई आपको नहीं देगा, दिखा दो बस कोई दे रहा है, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहला बात, CMAT 2021 इस बार कौन कौन सा डेट पे हो रहा है? दो डेट पे हो रहा है, एक है 22 फरवरी, दूसरा है 27 फरवरी, ठीक है। दो डेट में हो रहा है, 22 एंड 27 को इस बार CMAT exam होगा। मोड ऑफ एग्जाम होगा ऑनलाइन, ठीक है। एमसीक्यू एग्जाम रहेगा पूरा, ठीक है। एक क्वेश्चन सही करोगे तो प्लस फोर मिलेगा, एक क्वेश्चन गलत करोगे तो माइनस वन मिलेगा, ठीक है। कोई तुक्का मत देना, बहुत टाइम है, 180 मिनट्स मतलब 3 घंटे का एग्जाम है। बचपन में हमें बीटेक में मिलता था 3 घंटे का एग्जाम देने को, 3 घंटे का एग्जाम है, बहुत ही ज्यादा टाइम दे रहा है। अच्छी तरह से सुनिए जो जो गाइड करूंगा मैं।
CMAT का एग्जाम होता है तीन घंटे का, 180 मिनट्स का एग्जाम होता है, मोड होता है ऑनलाइन। सही करोगे तो पर क्वेश्चन आपको प्लस फोर मिलेगा, गलत करोगे तो पर क्वेश्चन आपको माइनस वन मिलेगा। समझ में आ गया इतना तक? अब नेक्स्ट, CMAT में टोटल चार सेक्शन होता है। लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग होता है, क्वांट मतलब क्वांट एंड डीआई होता है, ठीक है, मैंने डीआई नहीं लिखा है, ये लिख दो, क्वांट एंड डीआई होता है, इंग्लिश होता है, जनरल अवेयरनेस होता है, ठीक है। अब पर सेक्शन में 25 करके क्वेश्चन रहता है, 25 करके क्वेश्चन रहता है, एंड पर क्वेश्चन आपको पता है वन मार्क्स होता है, ठीक है। अब आपको कैसे शुरू करना है एग्जाम को, how to score above 95 percentile in CMAT, इसका Guidance मैं आपको दूंगा। आपका Time Management क्या होना चाहिए, ठीक है। 180 मिनट्स है, बहुत ज्यादा टाइम है, इतना टाइम आपको कोई एग्जाम नहीं देता है। एंड क्वेश्चन लेवल CMAT का इजी टू मॉडरेट के बीच में होता है, इजी टू मॉडरेट के बीच में होता है। स्नैप से भी आसान क्वेश्चन रहता है, एनमैट से भी आसान क्वेश्चन रहता है। तो आप सबके लिए एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटीज है। तो आपको कौन सा, और कोई मतलब सेक्शनल कट ऑफ नहीं रहता है CMAT में, आप कोई भी सेक्शन में जाके शुरू कर सकते हो। अगर आप चाहते हो इंग्लिश से शुरू करना है तो इंग्लिश से शुरू कर सकते हो, अगर आप चाहते हो क्वांट से शुरू, शुरू करना है तो क्वांट से शुरू कर सकते हो, कोई भी सेक्शन स्विच हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब आते हैं कि कैसे आपको शुरू करना है। सबसे बड़ा इसमें गेम चेंजर क्या है? गेम चेंजर है जनरल अवेयरनेस, मतलब जीके। जीके है आपका गेम चेंजर, ठीक है। ये सब में क्या क्या चैप्टर इंपॉर्टेंट है नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगा, जितना आप शेयर करेंगे, अगर व्यूज अच्छा आएगा तो मैं आप लोगों के लिए लेके आऊंगा, ठीक है, कि जीके में कौन कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है। और मैं वीडियोस आज से जीके का भेजना आप लोगों को शुरू कर दूंगा, ठीक है। जीके का वीडियोस मैं आप लोगों को भेजना शुरू कर दूंगा आज से, ठीक है। तो फॉलो करते रहना, सब्सक्राइब कर देना। तो सबसे पहला बात, सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन है जनरल अवेयरनेस, जहां पे आपका 25 क्वेश्चंस आता है। और जीके से सबको शुरू करना है, जो स्ट्रेटेजी बोल रहा हूं सुनो, जीके से सबको शुरू करना है। जीके में आप लोग 10 मिनट्स दोगे, क्योंकि जीके एक ऐसा सेक्शन है कि आपको आता है तो आता है, नहीं आता है तो छोड़ दो, ठीक है। आता है तो आता है, नहीं आता है तो छोड़ दो। अगर आप पढ़े हो क्वेश्चन से, क्वेश्चन तो आपको कॉमन मिल जाएगा, ऑप्शन देखोगे, टिक करोगे नेक्स्ट, टिक करोगे नेक्स्ट। जीके में क्या क्वांट की तरह सोचना है, वन प्लस वन क्या होता है ऐसा सोचना है, नहीं सोचना है ना, आता है तो ठीक, नहीं आता तो छोड़ दो। तो सबसे पहले आप लोग किससे शुरू करोगे, जीके से शुरू करोगे। जीके में कितना टाइम दोगे, 10 मिनट्स। सबसे बड़ा गेम चेंजर है जीके। और हम लोग सब कुछ पढ़ते हैं, जीके नहीं पढ़ते। मैं आपको सब कुछ दूंगा डेली करंट अफेयर्स के लिए। नीचे लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन कर लो टेलीग्राम ग्रुप में। डेली करंट अफेयर्स भेजता हूं, आज से नहीं, 6 महीने 7 महीने से भेजता हूं। नीचे देखो लिंक।
शुरू करना जीके से, ठीक है। जीके में आप लोग कितना टाइम दोगे? 10 मिनट्स। नेक्स्ट गेम चेंजर है क्वांट, नेक्स्ट गेम चेंजर है क्वांट। कितना टाइम दोगे? 40 मिनट्स। इतना टाइम दे रहा हूं 25 क्वेश्चन के लिए 40 मिनट्स, ठीक है। तो क्वांट एरिथ ड्रिवन होगा, क्वांट जो सेक्शन है एरिथमेटिक ड्रिवन होगा। आप लोगों को मैं स्नैप के टाइम में भी बोला था क्वांट करके जाओ, जो लोग क्वांट करके गए थे सबका स्नैप एग्जाम बहुत अच्छा गया था। क्या बोला था स्नैप के टाइम में? क्वांट में 8 टू 10 क्वेश्चन आएगा। इसमें CMAT में क्वांट में एरिथ में से, क्वांट में एरिथ में से किस-, कितना क्वेश्चन आएगा पता है? 14 टू 15 क्वेश्चन आएगा मैक्सिमम। 14 टू 15, कभी कभी 12 भी आ सकता है, बट मैक्सिमम चांसेस है 14 टू 15 क्वेश्चन आने का क्वांट में, ठीक है। क्वांट में एरिथ में, ठीक है, क्वांट में एरिथ सेक्शन में से 14 टू 15 क्वेश्चन आने का चांसेस है। बाकी जितना भी क्वांट का सिलेबस है बाकी क्वेश्चन आएगा 25 तक, ठीक है, क्लियर। 25 क्वेश्चन में से 14 टू 15 क्वेश्चन आने का चांसेस है एरिथ से, एरिथमेटिक से। और मैंने पूरा एरिथ करा दिया है, जो लोग चैनल में नए हैं वो लोग देख लो, पुराने लोगों को तो पता ही है। इतना ठोक के बोल रहा हूं, जितना भी मैंने एरिथ कराया है उसके बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। मतलब सेम क्वेश्चन तो नहीं है, सेम टाइप का क्वेश्चन ही आएगा, इसके बाहर टाइप का क्वेश्चन आने का चांसेस बहुत कम है। 0.01% चांस है कि इसके बाहर क्वेश्चन आए। मैं फिर से बोल रहा हूं, एरिथ हमारे चैनल से पूरा देख के जाओ। मैं ठोक के बेट लगाता हूं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन चेक करो, हमारे वीडियो चेक करो, एक क्वेश्चन दिखाओ जो मैंने नहीं कराया, एक क्वेश्चन दिखाओ मैंने नहीं कराया, ठीक है। सेम क्वेश्चन नहीं बोल रहा हूं, टाइप बोल रहा हूं, ठीक है। तो सबको बोल रहा हूं, फिर से बोल रहा हूं, क्वांट में एरिथ हमारे चैनल से अच्छी तरह से करके जाओ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 14 टू 15 क्वेश्चन आपको मिलेगा एंड आपको मैं क्वांट एंड डीआई में 40 मिनट्स दे रहा हूं, आराम से सॉल्व करना। और बाकी चीज कहां से करना है मैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां पे मैं कौन कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कौन कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है उसमें बोल दूंगा। तो फॉर now आप लोगों का काम है आज से क्वांट प्रैक्टिस करने बैठ जाना, पूरा जितना भी क्वांट्स का मैंने पार्ट करा है सब कर लो। मैं आपको गारंटी देके बोलता हूं 14 टू 15 क्वेश्चन आप सही करके आओगे। जो स्ट्रेटजी दे रहा हूं सुनो, जो लोग स्नैप में सुना है उन लोगों को पूछो कैसा रिजल्ट हुआ है, कॉमन मिला या नहीं मिला है। गारंटी देके ठोक के बोला था ईडियम्स कॉमन आएगा, आया है या नहीं आया, बोलो तुम लोग ही बोलो। क्वांट एंड डीआई हो गया, अब कितना दोगे? 40 मिनट्स। जो लोग किसमें अच्छे हैं, जो लोग क्वांट में अच्छे हैं वो लोग जीके के बाद शुरू करेगा क्वांट से। जो लोग इंग्लिश में अच्छे हैं वो लोग जीके से शुरू करेगा इंग्लिश से। अब इंग्लिश, इंग्लिश में आपको कितना मिनट्स देना है? इंग्लिश में आपको देना है 20 मिनट्स। इंग्लिश में आपको देना है 20 मिनट्स। इंग्लिश भी सिमिलर है, आता है तो आता है, नहीं आता है तो छोड़ दो, आता है तो आता है, नहीं आता है तो छोड़ दो। फिर भी आपके लिए मैं बहुत टाइम दिया, सिर्फ आपको आरसी इसमें उस वक्त नहीं करना है, आरसी नहीं करना है। इंग्लिश सेक्शन जब आप करोगे आरसी को तब तक नहीं करना है, क्योंकि तब टाइम प्रेशर आपके दिमाग में रहेगा। इंग्लिश में जो भी ग्रामर सेक्शन है, पैराजम्बल है, वोकैब्स है, सिनोनिम्स एंटोनिम्स है, ईडियम्स एंड फ्रेजेस है, कर लेना है। जीके से शुरू करना है, मैं फिर से नंबर वन कर देता हूं, जीके से सबको शुरू करना है। दूसरे में जो क्वांट में अच्छे हो क्वांट से शुरू करेगा, जो इंग्लिश में अच्छे हो इंग्लिश से शुरू करेगा, ठीक है। थर्ड में जाएगा, जो थर्ड में क्वांट में जाएगा और थर्ड में इंग्लिश में जाएगा। थर्ड मतलब जो इंग्लिश में अच्छा हो इंग्लिश से शुरू करेगा, नेक्स्ट वो क्वांट में जाएगा, जो लोग क्वांट में अच्छा है वो लोग क्वांट में शुरू करेगा, नेक्स्ट इंग्लिश में जाएगा। और इंग्लिश में से मैं फिर से बोल रहा हूँ, वोकैब बहुत इंपॉर्टेंट है। नॉट ओनली हमारे वीडियोस के वोकैब, डेली में ग्रुप में जो हिंदू वोकैब्स देता हूँ वो भी इंपॉर्टेंट है, हमारा वीडियोस का भी वोकैब इंपॉर्टेंट है। एंड फिर से मैं ठोक के बोल रहा हूँ, ईडियम्स कॉमन आएगा हमारे वीडियोस से, ईडियम्स कॉमन आएगा, मिस करके जाओगे तो बाद में रिग्रेट करना पड़ेगा, ठोक के बोल रहा हूं, ठीक है। 90% के ऊपर चांस है ईडियम्स कॉमन आएगा। तो इंग्लिश सेकेंड में शुरू करना, जो लोग इंग्लिश में अच्छे हैं। एंड क्या क्या करना है, 20 मिनट तक ग्रामर वगैरह जो है कर लो, 20 मिनट तक कर लो, ओनली आरसी नहीं पकड़ना है, पैराजम्बल तक कर लो इंग्लिश में, ठीक है। एकदम लास्ट में करना है logical reasoning and analytical reasoning. Logical reasoning मैं फिर से बोला, दिखने में आसान लगता है बट कभी-कभी आपका टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है, इसीलिए लॉजिकल रीजनिंग लास्ट में रखना सेफ है। और लॉज-, एंड लॉजिकल रीजनिंग में आपको कितना टाइम देना चाहिए, 40 मिनट्स, ये आपको लास्ट में रखना है। देखिए अब आपके पास कितना टाइम खर्चा किए, 3 घंटे में से 180 मिनट्स में से आपने कितना टाइम खर्चा किए। जीके से शुरू कर रहे हैं, 10 मिनट दे रहे हैं। जो लोग क्वांट में अच्छे वो लोग क्वांट में टाइम दे दिए 40 मिनट, मतलब 50 मिनट। उसके बाद आ रहे हैं किसमें, इंग्लिश में, 50 प्लस 20 कितना होता है, 70, 70 प्लस 40 कितना होता है बोलो, 110 मिनट्स आप खर्चा कर चुके हो। तो आपके पास अभी कितना मिनट्स बचा है, 70 मिनट्स बचा है, 70 मिनट्स। 70 मिनट्स आपके लिए बहुत इनफ है रिवाइज करने के लिए। इन 70 मिनट्स में आप अपना आरसी, आरसी सॉल्व कीजिए, आरसी रीडिंग कंप्रीहेंशन सॉल्व कीजिए, 70 मिनट्स में आरसी हो जाएगा। उसके बाद जो जो क्वेश्चन आपका छूट गया है अच्छी तरह से सॉल्व कीजिए, रिवाइज कीजिए। मैं फिर से आपको बोल रहा हूं, गेम चेंजर ये दो सेक्शन है, quant and general English, sorry quant and general awareness, ठीक है। जीके एंड क्वांट सबसे इंपॉर्टेंट है। क्वांट में मैक्सिमम लोग वीक है, बहुत पैसा आप लोग खर्चा किए हो, मेरे को पता है, जो लोग नए हो सुनो, गलत बोल रहा हूं तो मेरे को बोलो, बहुत पैसा आप लोग मैक्सिमम लोग खर्चा किए हो पढ़ने के लिए, क्या सीखे हो क्वांट में? फॉर्मूला रट्टा मार के, कोई बुक से फॉर्मूला रट्टा मार के यूज करने से क्वांट नहीं होता। क्वांट डिटेल्स में, डेप्थ में सीखना पड़ता है, प्रैक्टिकली सोचना पड़ता है, तब होता है क्वांट। मैं आप लोगों को फिर से बोल रहा हूं, हमारे वीडियोस देखो और बाकी के साथ कंपेयर करो। मे भी आपको लग सकता है ये इस बंदे को तो मैं पहली बार देख रहा हूं, क्या समझाएगा। गारंटी देके बोलता हूं, जो लोग अभी तक मेरे को फॉलो किया वो लोग अभी तक मेरे साथ स्टिक हुए हैं। देखो, जो लोग नए हैं ट्रस्ट करो, थोड़ा ट्रस्ट करो, मेरे को अंधे की तरह यकीन मत करो, खुद ट्राई करके तो एक बार देखो। आप लोग बहुत जगह पढ़े हो, कोई ऐसे पढ़ा था या नहीं, एक बार देखो ट्राई करके। मैं यही बोलूंगा आप लोगों को, आपको बहुत अच्छा एग्जाम होगा। आपके हाथ में 70 मिनट बचा हुआ है, इस 70 मिनट को आप बहुत अच्छी तरह से यूज कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको किससे शुरू करना है? जीके में। जीके में 10 मिनट से ज्यादा आपको देना नहीं है। जीके कोई सोचने का चीज नहीं है, किए हो तो कॉमन है, नहीं है तो छोड़ दो। नेक्स्ट, जो इंग्लिश में अच्छा है इंग्लिश से शुरू करना है, जो क्वांट्स में अच्छा है वो क्वांट से शुरू करना है, ठीक है। अगर जरूरत पड़े तो ये 40 मिनट में आप डीआई छोड़ दो, जरूरत पड़े तो डीआई को रख दो, क्योंकि डीआई में बहुत पढ़ना पड़ता है, कैलकुलेशन होता है, डीआई को रख दो। 40 मिनट में आप एरिस सॉल्व करो, लॉग सॉल्व करो, प्रोबेबिलिटी सॉल्व करो, आराम से सॉल्व करो। 40 मिनट इनफ दिया मैं, 25 क्वेश्चन में से मैं डीआई को हटा रहा हूं, एटलीस्ट 18 क्वेश्चन तो आप सॉल्व कर सकते हो 40 मिनट में। 40 मिनट में 18 क्वेश्चन सॉल्व करो, बहुत दे दिया टाइम तुमको। अब एलआर में 40 मिनट्स में आप एटलीस्ट 18 क्वेश्चन टारगेट रखो सॉल्व करना, ठीक है। बाकी जो 70 मिनट मिल रहा है आपके लिए है, आपको जो क्वेश्चन लगे आप करो करो। बट CMAT का मैंने जो स्ट्रेटेजी बना के दिया ना आप लोगों को, मैं गारंटी ठोक के बोलता हूँ, जो ये फॉलो करेगा उसका CMAT exam में 95 Percentile के ऊपर आएगा ही आएगा। और एक बात, CMAT अगर अच्छा कॉलेज, मतलब CMAT में अगर अच्छा कॉलेजेस चाहते हो, 90 Percentile के नीचे लाओगे तो उसका कोई वैल्यू नहीं है। 90 Percentile के नीचे लाओगे तो उसका कोई वैल्यू नहीं है, ट्रस्ट मी। अगर CMAT में अच्छा कॉलेजेस चाहते हो तो फिर से बोल रहा हूं, तो आप तो बोल सकते हो सर 85 में भी तो मेरे दोस्त को मिला है। अरे अगर 85 टारगेट करोगे ना 70 मिलेगा। हमेशा टारगेट 100 Percentile रखो, इसीलिए मैं how to score above 95 Percentile का वीडियो बना रहा हूं। इस प्रोसेस में करोगे ना तुम 85 सोचो मत, 95 के ऊपर आएगा, ट्रस्ट मी, 95 के ऊपर ऊपर आएगा। आपको 70 मिनट दे रहा हूं रिवाइज करने के लिए। ऐसे कौन समझाता है? दिखा दो, इतना प्लानिंग के स्ट्रेटेजी के साथ कौन समझाता है? I hope maximum चीज बोल दिया। अब मैं आपको समझाऊंगा कि लास्ट ईयर में कितना स्कोर आया था और कितना Percentile आया था, अभी मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। तो बने रहिए, आधा देख के जाएंगे तो आपको रिग्रेट करना पड़ेगा। तो चलो, तो चलिए गाइस, CMAT का लास्ट ईयर का एनालिसिस देख लेते हैं कि कितने स्कोर में कितना Percentile आया था। सबसे पहला बात, एक चीज मैं आपको बोलना चाहता हूं कि CMAT इस बार दो डेट पे होगा, मैं बोला 22 और 27 को। ये डेट आप लोगों के हाथ में नहीं है चूज करना। जो लोग जल्दी फॉर्म फिलअप करेगा उन लोगों को 22 मिलेगा, जो लोग लेट फॉर्म फिलअप करेगा उन लोगों को 27 मिलेगा। अब बाकी आपके किस्मत में है। हम लोग इतना दिन से यही देख रहे हैं, एनमैट भी देख रहे हैं, स्नैप भी देख रहे हैं। जो लोग आगे एग्जाम देते हैं उन लोगों का क्वेश्चन इजी रहता है, जो लोग लेट को देता है उन लोगों का क्वेश्चन टफ रहता है। Now it's up to you, तुमको कब देना है। टफ क्वेश्चन पेपर चाहिए, इजी क्वेश्चन पेपर चाहिए? टाइम तो बहुत है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होगा। तो बोलो क्या चाहिए, तुम लोग अपने आप से पूछो। आपको अगर टफ एग्जाम देना है तो बाद में फॉर्म फिलअप करो, कोई बात नहीं है। अगर आपको इजी एग्जाम देना है तो जल्दी फॉर्म फिलअप करो, क्योंकि जो लोग पहले फॉर्म फिल फिलअप कर रहे हैं उन लोगों को 22 को डेट मिल रहा है, जो लोग लास्ट में फॉर्म फिलअप करेगा उन लोगों को 27 मिलेगा। तो ध्यान से इस बात को ध्यान पे रखना। तो चलो CMAT 2020 में जो लोग 347 लाया था उन लोगों को मिला है 100 Percentile. 347 किसमें लाया था? आउट ऑफ 400। जो लोग 251 से 342 लाया था उन लोगों को आया था 95 टू 99.99 Percentile. जो लोग 232 लाया, 232 से लेके 250 तक लाया था उन लोगों को मिला 90 टू 94.99 Percentile. और मैं इतना तक ही कंसीडर करूंगा, मैं नहीं चाहता मेरा कोई भी स्टूडेंट जो मेरे को फॉलो करता है इसमें से आए, मैं चाहता हूं सब इसमें से आए। बाकी आप लोग देख लो, मैं इसमें कॉन्सेंट्रेट नहीं करूंगा, मैं इसमें कॉन्सेंट्रेट करूंगा सबके लिए, ठीक है, क्योंकि मैं आप लोगों का अच्छा चाहता हूं। तो सुनो, देख रहे हो ना 400 में कितना स्कोर करना पड़ता है, 347। इस बार बढ़ भी सकता है, इस बार बढ़ भी सकता है, मे बी इस बार 370 हो गया। आपके पास इनफ टाइम है, एक महीने के ऊपर मौका मिल रहा है पढ़ने का। और मैक्सिमम लोग कहां पे फंसता है पता है? गलत Guidance के चक्कर में। ट्रस्ट मी, गलत Guidance. बहुत सारा कोचिंग बिजनेस खोलने के लिए बैठा हुआ है, आपको बोल देगा ये करो वो करो, आप लोग मिसगाइडेड हो जाओगे, फॉर्मूला सीख के चले जाओगे, आपको रियल क्वांट कोई नहीं सिखाएगा। और मैक्सिमम लोग क्वांट में डूबता है, मैं फिर से बोल रहा हूँ, मेरे एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ। तो प्लीज अभी भी मौका है, जाके एरिथ पूरा कंप्लीट करो। जीके मैं दूंगा नेक्स्ट लेक्चर में, मैं सबसे पहला जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा CMAT के, उधर मैं हर एक मतलब जो क्वांट है, इंग्लिश है, क्या क्या इंपॉर्टेंट है सब बोलूंगा। तो ये वीडियो जो नेक्स्ट वीडियो आएगा या नहीं है आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक करो, जितना हो सके शेयर करो, ताकि जितना लोग मिसगाइडेड है सबको जानने का मौका मिले कि रियलिटी क्या है। ठीक है, सेल्फिश मत बनो।
मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो लेके आ जाऊंगा। और ये तो आपको समझ में आ रहा है ना, 400 में 347 में 100 Percentile मिल रहा है, आप लोगों को 3 घंटे का टाइम मिल रहा है, पर क्वेश्चन 4 मार्क्स है, पर क्वेश्चन 4 मार्क्स है। कोशिश करोगे तो आ जाएगा। आज से आप लोग क्वांट में एंड जीके में फोकस करो, इंग्लिश एंड रीजनिंग में तो सब अच्छे हैं, लोग मार खाते हैं क्वांट में एंड जीके में। कोशिश करो, कोशिश करोगे तो तुम लोग इस पोजीशन में पहुंच सकते हो। एंड ट्रस्ट मी, अगर इस पोजीशन में पहुंच नहीं पाए तो अच्छा कॉलेजेस भूल जाओ, अच्छा कॉलेजेस भूल जाओ, मैं फिर से बोल रहा हूं, ठीक है, समझ में आ गया। नेक्स्ट वीडियो कॉलेजेस के ऊपर एक आएगा एंड मतलब क्वांट में जितना भी सेक्शन है उसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट है उसके ऊपर आएगा, ठीक है। प्लीज मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करो, जितना हो सके शेयर करो, ताकि सबको मौका मिले जानने, जानने को। एंड फिर से मैं एक बात बोलूंगा, रिपीटेडली बोलूंगा, आपको अगर लगता है बोरिंग है तो बोरिंग हो जाए, आपको इसमें टारगेट करना है, इतना स्कोर के अंदर टारगेट करना है। ये बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, बट बढ़ने का चांसेस इस बार ज़्यादा है, क्योंकि इस बार कंपटीशन बहुत टफ है। क्योंकि जो लोग लास्ट ईयर एग्जाम दिया था वो लोग भी इस बार दे रहा है, जो लोग इस साल ग्रेजुएट हुआ है वो लोग भी एग्जाम दे रहा है, जो लोग कोरोना के लिए एडमिशन नहीं लिया वो लोग भी एग्जाम दे रहे हैं। Now it's up to you, आपको एग्जाम अच्छा देना है या बुरा देना है। तो फॉलो करो, फॉलो करो जो मैं बोल रहा हूँ, फॉलो करो, पढ़ाई करो, गारंटी देके बोल रहा हूँ आपको अच्छा मार्क्स आएगा, बाकी आपके ऊपर। आई होप ये वाला लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा, तो प्लीज लाइक करो एंड जितना हो सके शेयर करो। तो चलो friends, bye, have a nice day and all the best.